Students, welcome to Magnet Brains. हम फिर एक नया पार्ट लेकर आपके लिए आ गए हैं। बुक हमारी है aroh. तो aroh बुक में हमने जो अभी तक chapter पढ़े काफ़ी अच्छे से उन सभी का सार समझा और साथ ही प्रश्नोत्तर भी किए। अब जो हम chapter लेकर आए हैं वो है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा लिखित bharat mata। ये जो bharat mata chapter दिया गया है ये हिंदुस्तान की कहानी की किताब है, उसका पांचवा अध्याय हमारे सामने एक लिया गया है। ये कहा जो बुक है ये इंग्लिश में लिखी गई है, अंग्रेजी में लिखी गई है, जिसका hindi रूपांतरण करके हमारे सामने हरिभाऊ उपाध्याय जी ने रखा है। तो ये जो पार्ट है bharat mata, इसमें बताया गया है कि किस तरीके से पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत देश के विभिन्न विभिन्न भागों में जाते, वहाँ के किसानों से मिलते, उनसे बातें करते, ताकि इस देश के विकास के लिए वो जितना हो सके उतना कार्यरत रह सके। तो इन्हीं सब चीज़ें बातों के लिए इस पार्ट में उन्होंने कई चीज़ें हमको बताई हैं। तो ये पूरी किताब जो इनकी है हिंदुस्तान की कहानी जवाहरलाल जी ने जो लिखी है, वो हमारी क्या है ना कहानी हिंदुस्तान कैसे अब डेवलप करेगा उससे रिलेटेड है। तो वही उसी बुक का ये पांचवा अध्याय हम देखेंगे क्या है। bharat mata अध्याय हिंदुस्तान की कहानी का पांचवा अध्याय है। इसमें नेहरू ने बताया है कि किस तरह देश के कोने-कोने में आयोजित जलसों में जाकर वे आम लोगों से बातें करते थे, यानी कि वहां पे लोगों को जाते थे, तरह-तरह के जो जलसे आयोजित किए जाते हैं, पार्टी द्वारा आयोजित किए जाएं या उनके सम्मान में आयोजित किए जाएं, वो वहां जाते थे और वहां के लोगों से बात करते थे कि अनेक हिस्सों में बटा होने के बाद भी हिंदुस्तान एक है। उन्हें ये चीज़ समझाते थे, बताते थे। भाई पहले इतना कम्युनिकेशन नहीं था ना, ट्रैवल करने के इतने साधन थे, तो लोग एक दूसरे जान ही नहीं पाते थे क्या इतनी इतना बड़ा हमारा देश है। तो वो वहाँ पे जाके लोगों को बताते थे कि हमारा देश इतने तरह तरह के भागों में बटा हुआ है, इतनी तरह के लोग रहते हैं, इतने तरह के प्रांत हैं, इतनी भाषाएं हैं, इतनी जाति हैं, सब बताते थे। लेकिन इन बंटवारे के बावजूद भी हमारा देश एक है। इस अपार फैलाव के बीच एकता का क्या आधार है और क्यों भारत एक देश है जिसके सभी हिस्सों में नियति एक ही तरीके से बनती बिगड़ती है। तो अब जहां वो मिलते थे, बताते थे, तो वहीं कुछ प्रश्न भी उनसे पूछते थे कि आखिर क्या कारण है कि भारत एक है, क्यों बंधा हुआ है, भारत एक है। कि अगर कि देश के एक कोने में कोई चीज होती है तो उसका असर पूरे देश पर पड़ता है। क्यों हर चीज एक दूसरे से संबंधित है, एक दूसरे से बंधी हुई है, क्या कारण है इसका। उन्होंने bharat mata शब्द पर भी विचार किया तथा यह निष्कर्ष निकाला कि bharat mata की जय का मतलब है।
यहाँ के करोड़ों करोड़ों लोगों की जय। यानी कि जो हम बोलते हैं कि bharat mata की जय, bharat mata कौन है, क्या है, इस शब्द का क्या मतलब है, और जो ये बोला जाता है कि bharat mata की जय, ये किसके लिए बोला जाता है? तो उन्होंने ये मतलब निकाला कि bharat mata की जय का मतलब है कि यहाँ इस भारत में रहने वाले करोड़ों करोड़ों लोगों की जय, सभी के लिए जय है। नेहरू जी का कहना है कि जब वे जलसों में जाते हैं तो वे श्रोताओं से भारत की चर्चा करते हैं। श्रोता मतलब सुनने वाले, जब वो भाषण देते हैं तो उनको सुनने वाले बहुत सारे लोग होते हैं ना, तो वहां उन सभी से चर्चा करते हैं कि आखिर भारत क्या है, क्या नहीं है, सब चीजों के बारे में पूछते और जांचते हैं। भारत संस्कृत शब्द है। भारत किस शब्द से बना है? संस्कृत। एक भारत एक संस्कृत शब्द ही है। इस जाति के ए परंपरागत संस्थापक के नाम से निकला है। मतलब एक जाति की जो संस्कृत शब्द है वो एक जाति के संस्थापक हैं, उनके नाम से निकला हुआ है। शहरों में लोग अधिक समझदार हैं, गांवों में किसानों से देश के बारे में चर्चा करते हैं। वे उन्हें बताते हैं कि देश के हिस्से अलग होते हुए भी एक हैं। वो कहते हैं शहर के लोग तो समझदार हैं, लेकिन गांवों में चीजें अभी भी उतनी ठीक नहीं हैं। वो वहां जाते हैं, वहां के लोगों से बातचीत करते हैं, सब कुछ करते हैं और क्या कहते हैं कि यहाँ जो है देश के हिस्से अलग-अलग होते हुए भी एक हैं, कि मतलब इतने सारे हिस्से हैं इस देश के, मगर तब भी हम सभी एक हैं। वे उन्हें बताते थे कि उत्तर से लेकर दक्षिण तक और पूरब से लेकर पश्चिम तक उनकी समस्याएं एक जैसी हैं। मतलब हम चाहे देश के किसी भी कोने में जाएं, सभी लोगों की समस्याएं एक जैसी ही निकलती हैं। तो विभिन्नता कैसे हुई? जब हर देश के कोने का व्यक्ति की समस्या एक है तो भिन्नता तो है ही नहीं। और स्वराज्य सभी के लिए फायदेमंद है। और क्या था? स्वराज्य हम सभी के लिए फायदेमंद है, मतलब हमें अपना राज्य चाहिए, ये हम सभी के लिए फायदेमंद होता है। नेहरू ने सारे भारत की यात्रा की। इस दौरान उन्होंने यह समझाने का प्रयास किया कि हर जगह किसानों की समस्या एक ही है। मतलब पूरे देश में भाई अंग्रेजों का शासन था तो उस समय क्या समस्या थी? सभी की समस्याएं सिर्फ एक ही जैसी थी, गरीबों की, कर्जदारों की, पूंजीपतियों के शिकंजे में, जमींदार, महाजन, कड़े लगान और सूद, पुलिस के जुर्म। तो सभी जगह सभी व्यक्तियों को ये था कि सूद इतना था, महाजन तकलीफ दे रहे थे, तो पुलिस वाले तकलीफ दे रहे थे, तो हर तरीके सभी आप जाइए तो हर जगह लगभग आपको एक ही समस्या सुनने को मिलती थी। ये सभी बातें विदेशी सरकार की देन है। किसकी देन है? ये सभी किसकी देन थी? विदेशी सरकार यानी ब्रिटिशर्स की देन थी ये।
तथा सबको इससे छुटकारा पाने के लिए सोचना है। मतलब हमें ब्रिटिश शासन से छुटकारा पाने के लिए ये चीज सोचनी है कि हम इससे छुटकारा कैसे पाएं। सभी लोगों को देश के बारे में सोचना है। वे लोगों से चीन, स्पेन, अबिसिनिया, मध्य यूरोप, मिस्र, पश्चिमी एशिया में होने वाले परिवर्तनों का जिक्र करते थे। तो वो सोचते थे, वो बताते थे वहां के लोगों को किस तरीके से हमारे दूसरे देश जो हैं वो डेवलप कर रहे हैं, सब चीजें कर रहे हैं, हमें भी उसी तरीके से करना चाहिए। वहां पे कैसे परिवर्तन हो रहे हैं, कैसे नई नई चीजें आ रही हैं, सब कुछ हो रहा है। तो हमारा देश में भी ये सब चीजें अगर होंगी तो हमारा देश भी एक विकसित देश, एक बहुत ही अच्छा फलता फूलता देश बनेगा। सोवियत यूनियन व अमेरिका की उन्नति के बारे में बताते हैं, साथ ही बताते हैं कि सोवियत यूनियन और अमेरिका किस हद तक जो है वो उन्नति कर रहा है। तो भारत को भी उन्नति करनी चाहिए, लेकिन उसके लिए पहले हमें अपना स्वराज्य हासिल करना पड़ेगा, हमें अपना राज्य स्थापित करना पड़ेगा, तब हम कहीं उन्नति के बारे में सोच सकते हैं। किसानों को विदेशों के बारे में समझाना आसान ना था, क्योंकि भाई जब वो वहां गए नहीं, देखे नहीं, क्या जाने कि इस गांव के बाहर भी वहां बहुत सी चीजें हैं, समझते नहीं, तो इसलिए उनको समझाना बहुत ही मुश्किल था। किंतु उन्होंने जैसा समझ रखा था वैसा मुश्किल भी नहीं था। तो वो जैसा सोच रहे थे कि बहुत मुश्किल लगेगा, लेकिन वैसा नहीं था। हुआ, मुश्किल था, लेकिन जितना सोचा था उतना नहीं, लेकिन काम हुआ। इसका कारण था कि हमारे महाकाव्यों व पुराणों ने इस देश की कल्पना करा दी है। यानी कि क्या था इसका कारण, हमारे महाकाव्य और पुराण इस देश की कल्पना का आधार है। मतलब इन्होंने करा दी। और तीर्थ यात्रा करने वाले लोगों ने भी बड़ी लड़ाइयों में भाग लेने, सिपाहियों और कुछ विदेशों में नौकरी करने वाले देश दुनिया की जानकारी दी। तो अब क्या हुआ कि भाई अब जो लोग एक ही जगह रहते हैं उन्हें नहीं पता कि दूसरी जगहों पर क्या होता है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। तो जो लोग लड़ाई के लिए जाते थे, वापस आते थे तो बताते थे कि वहां ऐसा घट रहा है। जो तीर्थ यात्रा पे जाते थे तो वो भी बताते थे कि वो ऐसे घट रहा था। मतलब जब वो लोग उस गांव से या उस एरिया से बाहर निकलते थे तो बताते थे कि ऐसा हाँ हो रहा है, जैसा जवाहरलाल जी बोल रहे हैं ऐसा ही हो रहा है। तो इसलिए उनकी बातों को बल मिला, जवाहरलाल की बातों को बल मिला कि हाँ ये जो कह रहे हैं ये सत्य है कि बाकी देश डेवलप कर रहे हैं, हमें भी डेवलप करने के बारे में सोचना चाहिए। सन तीस की आर्थिक मंदी की वजह से दूसरे देशों के बारे में नेहरू जी के दिए गए उदाहरण लोगों के समझ में आ जाते थे। तो जब सन तीस की जो मंदी आई थी उसका अगर उदाहरण देते थे नेहरू जी तो क्या होता था, लोगों की समझ में चीजें जल्दी आना शुरू हो जाती थी। भाई मंदी में क्या हुआ था, किसानों पर भी तो असर पड़ा था, तो उसका उदाहरण देते हुए जब समझाते थे तो लोगों को आसानी में समझ में आता था कि हाँ हमें भी जो है विकास करना है, मगर विकास करने के लिए स्वराज्य हासिल करना पहले जरूरी है। जलसों में नेहरू का स्वागत अक्सर bharat mata की जय की नारे से होता था। वे लोगों से इस नारे का मतलब पूछते तो वे जवाब न दे पाते। तो जब नेहरू जलसे में पहुंचते तो वहां सभी लोग नारे लगाते, bharat mata की जय, bharat mata की जय। तो जब इस नारे के बारे में नेहरू जी पूछते थे आखिर bharat mata कौन है, मैं आया हूं तो मेरी जय लगाओ भाई, अपनी लगाओ, गांव की लगाओ, लेकिन ये bharat mata कौन है जिनके बारे में आप जय जयकार करते हैं, क्या है ये? तो सब कोई जवाब ही नहीं दे पाते थे, भाई क्या जवाब दें, उनकी समझ में कौन है भाई bharat mata. एक हट्टे कट्टे किसान ने bharat mata का अर्थ धरती को बताया। उसने बताया कि ये धरती माँ हमारी bharat mata है। क्यों? क्योंकि ये हमें रहने के लिए जगह दे रही है, खाने के लिए अन्न दे रही है, सोने के लिए धरती दे रही है, तो ये है, ये है हमारी bharat mata. उन्होंने पूछा कौन सी धरती? अब उन्होंने बोला ठीक है ये धरती है, लेकिन कौन सी धरती? उनके गांव की, जिले की, सूबे की या पूरे देश की धरती? तो यहां पर उनके किस धरती की बात कर रहे हो? आपके गांव की, आपके जिले की, शहर की या पूरे देश की धरती की बात कर रहे हो? किसकी जय कर रहे हो? इस प्रश्न पर फिर सब चुप हो जाते। जब पूछा जाता तो सभी इस प्रश्न पे पुनः चुप हो जाते, उन्हें फिर कोई उत्तर ना मिलता। नेहरू उन्हें बताते कि भारत वह है जो उन्होंने समझ रखा है, मतलब भारत वो है जो वो समझते हैं। क्या समझते हैं? इसमें नदी, पहाड़, जंगल, खेत, करोड़ों भारतीय शामिल है, मतलब सभी कुछ आता है जो इस धरती पर है। bharat mata की जय का अर्थ है इन सब की जय, यानी कि जब हम bharat mata की जय बोलते हैं तो हम साथ-साथ में इन सभी की जय बोलते हैं। जब ये, जब वे स्वयं को bharat mata का अंश समझते हैं तो वे उनकी आंखों में चमक आ जाती है। तो जब वो समझते हैं कि हम भी, यानी कि किसान लोग जब ये समझते हैं कि हम भी bharat mata का ही अंश हैं, तो उनकी आंखों में चमक आ जाती है। वो खुश हो जाते हैं कि अर्थात ये जयकारे हमारे लिए भी हैं, हम भी इस जयकारों में शामिल हैं। तो वो अपने आप को भी देश का एक अहम हिस्सा मानते हैं। तो ये इस तरीके से होता है कि एक जुड़ाव जिसे हम बोलते हैं वो जुड़ाव पैदा होता है। तो ये पांचवा अध्याय जो कहानी हिंदुस्तान की कहानी का था वो यहाँ पर खत्म होता है। साथ ही हमारा पाठ bharat mata भी खत्म होता है। लेकिन इसमें ये चीज बताई गई है कि किस तरीके से जो है हमारे देश के नेता हैं वो कितनी अच्छे से कार्यरत थे, हमारे देश को आज़ाद कराने के लिए कितनी मेहनत करते थे, जलसों में जाते थे, लोगों को समझाते थे कि आप भी स्वराज्य में पार्ट लीजिए। तो बहुत ही अच्छा पार्ट था, इसने हमारे भारत के बारे में हमें थोड़ा सा और नॉलेज दिया, चीज़ों को हमने समझा।
तो ये पाठ यही खत्म हुआ हमारा। और साथ ही साथ ये भी हम आपको बता दें कि इसके प्रश्न उत्तर भी हम आपके लिए लेकर आएंगे जो हमारे नेक्स्ट वीडियो में आएंगे। Thank you, bye bye.